Welcome to my YouTube channel. मैं Sunita Goyal cook with love में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको मखाने का रायता बनाना बताऊंगी। ये बहुत ही इजी तरीके से बन जाता है, बहुत ही हेल्दी भी होता है। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने एक कप मखाना लिया है। आप जिस हिसाब से बना रहे हैं उस हिसाब से क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो मखानों को हम हल्का सा रोस्ट कर लेंगे, इनका जो मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाए। तो गैस का फ्लेम हमने ऑन कर लिया है। लो फ्लेम पर हम अपने मखानों को भून लेंगे। रायता बहुत ही इजी तरीके से बनके तैयार हो जाता है और ये बहुत ही टेस्टी बनता है और बहुत ही हेल्दी भी होता है। तो अब मखाने हमारे भुन गए हैं, इनको हमने प्लेट में निकाल लिया है। मैं आपको एक मखाना तोड़ के बता रही हूँ कितने क्रंची हो गए हैं मखाने हमारे, एकदम से तोड़ने पर पाउडर हो जा रहे हैं। तो इधर मैंने दही लिया है जिसको हमने अच्छे से फेंट लेना है। मैंने चम्मच की सहायता से ही दही को फेंट लिया है। आप जैसे भी फेंटना पसंद करें वैसे फेंट लें। और जो मखाने हमने रोस्ट किए थे वो इसमें डाल देते हैं। अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे दही में। रायते को हम व्रत में भी बना के खा सकते हैं और वैसे ही आपकी जब भी खाने का मन हो तब आप बना के खा सकते हैं। तो अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। सबसे पहले हम डालेंगे इसमें थोड़ी सी चीनी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, वैसे हल्का सा ही डालना है। और हल्का सा डालेंगे इसमें हम जीरा पाउडर। और जीरा पाउडर डालने के बाद हम इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा नमक। ये सफ़ेद नमक लिया है, थोड़ा सा ही डाला है मैंने। और इसके बाद हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा काला नमक। और इसके बाद डाल देते हैं हम ये काली मिर्च का पाउडर है, इससे बहुत ही टेस्टी लगेगा हमारा रायता। और थोड़ा सा डालेंगे एक पिंच भर के हम लाल मिर्च का पाउडर। लाल मिर्च हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालनी है, आप चाहें तो इसमें हरी मिर्च को भी कट करके डाल सकते हैं, पर मैंने इसमें नहीं डाली है। अब सभी मसालों को हम मिक्स कर लेते हैं। सारे मसाले मिक्स हो जाएंगे, उसके बाद हम इनको थोड़ी देर के लिए रेस्ट होने के लिए छोड़ेंगे, फ्रिज में रख देंगे ताकि थोड़ा सा ये ठंडा हो जाए। और धनिया से हम गार्निश कर देंगे। रायता तो वैसे हमारा बनके तैयार हो गया है, लेकिन अब हम इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं। खाने के लिए तैयार है, आप अभी भी खा सकते हैं, पर मैं इसको थोड़ा सा फ्रिज में रख दूंगी ताकि ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए।
और ये जो मखाने हैं वो अच्छे से फूल जाएंगे। तो ये देखिए 10 से 15 मिनट हो चुके हैं, मैंने फ्रिज में रख दिया था, अच्छे से ठंडा हो गया है। सर्विंग बाउल में हम सर्व कर लेते हैं। बहुत ही टेस्टी और हेल्दी रायता बना है हमारा। और अब हम इसको थोड़ी सी धनिया पत्ती से गार्निश करेंगे और कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाला है जो कि तीखी नहीं होती है। और इस रायते को आप व्रत में भी बना के खा सकते हैं, पर इसमें काला नमक और सफ़ेद नमक जो डाला है उसको स्किप कर दें, इसकी जगह पे आप सेंधे नमक का इस्तेमाल करें। तो ट्राई ज़रूर करिए मेरे तरीके से। रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें।